नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रेंड धर्मा सनमार्ग धन तेरस का पर्व कार्तिक माह के किष्ण पक्ष की त्रियो दसी को मनाया जाता है और इस दिन खरिदारी करना सबसे ज़्यादा सुमाना जाता है वैसे तो हिंदू धर्म की अगर हम मानेताओं की माने तो इस दिन खरिदारी से धन सम्रिद्धी बढ़ती है और धन तेरस पर कुबेर देव की पूजा भी करनी चाहिए क्योंकि पौरानिक कथा के अनुसार कार्तिक माहके कृष्ण पक्ष की त्रियो दसी पर ही धन वंतरी अम्रित कलस लेकर प्रकट हुए थे और तभी से धन तेरस पर बरतन खरिदने की प्रमपरा चली आ रही है तो धन तेरस पर कौन सी बस्तू खरिदना सबसे सुभ होता है जीवन में खुशियां बढ़ाता है देखे दीपक के बिना दीपावली की कलपना भी नहीं की जा सकती और धन तेरस पर धेर सारे छोटे छोटे दीपक खरिदिये मिट्टी के तीन बड़े दीपक भी जरूर खरिदिये इसका प्रियोगा आप दीपावली की पूजा में कीजेगा एक बड़ा मुख्य दीपक होगा जो मा लक्षमी को समर्पित होगा दूसरा बड़ा सरसों के तेल का दीपक मा काली के लिए और जबकि तीसरा बड़ा जो दीपक है वो तिर्चा करके सरसों के तेल वले दीपक के उपर रखा जाएगा ताकि उसमें रात भर काजल बन सके और यही काजल आपको सुरक्षा कबर्ज देगा तो कलस और ढखकन सर्फोस जिसको कहते हैं देखिए यह आपके लिए बहुत आवस्यक है क्योंकि आप अगर धातू का कलस चाते हैं तो बैठाना तो वह भी बैठा सकते हैं लेकिन दीपावली पर जो कलस होगा वो मिट्टी का होतो सर्वोत्तम तो इसकी भी खरिदारी आप धन तेरस के दिन ही कीजिए अब दीपावली पर मा लक्षमी गनेश भगवान की मूर्ती की पूजा होगी तो ऐसे में उनके लिए नई मूर्ती भी धन तेरस के दिन ही खरिद लेना चाहिए क्योंकि धन के लिए मा लक्षमी और बुद्धी के लिए भगवान गनेश की उपासना करने का विधान है तो धन तेरस के दिन मा लक्षमी और गनेश जी की मूर्तियां इसी दिन खरिदी जाती है और जब आप मूर्ती खर दें तो विशेश बातों का ध्यान रखें भगवान गनेश की जो सूड है वो बाई हाथ की तरफ होगा गनेश जी का जो बाई हाथ है न उदर होगा और पर भगवान गनेश और मालक्षमी की मूर्थी मत लीजेगा अलग अलग पर मूर्थी हो निया बही कहता का शुरूआत होता है इसलिए धन्ते रसके दिन अगर आप याप व्यापारी हैं तो बही खाता यानि कि कलम और आपका जो खाता है डायरी जिसको कहते हैं वो जरूर ले आईए और इसकी पूजा आप दीपावली की पूजा में करेंगे तो इस दिन किया गया बही खाता का सुरुआद आपके रोजगार में आपके ब्यापार में खूब तरक्की कराता है तो बही खाता लाकर उसकी विसेश पू महराज और कुबेर जी महराज की पूजा करेंगे उसी समय सभी बस्तूओं में लक्ष्मी को जगाना होगा तो इस दिन सर्सों पीली सर्सों जरूर लाईएगा खरिद कर क्यूंकि जो सर्सों है वो नकात्मक उड़जाओं से बचाता है और लक्ष्मी को बुलाता है तो य जीवन में स्री बढ़ेगा धन बढ़ेगा यस बढ़ेगा और सुपाड़ी जो भगवान गनेश का प्रतीक मानकर हम पूजा करते हैं जब आप कलस अस्थापित करेंगे दिपावली के दिन तो उसमें आपको सिक्का और सुपाड़ी डालना होता है साथ ही गनेश जी की प भड़ता है समरिद्धी बढ़ता है और धान का मालक्षमी से सीधा संबंध है तो आपको धन तेरस पर थोड़ा ही सही 50-50 ग्राम का पैकेट भी धान का मिलता है मार्केट में आप उसको भी ले सकते हैं एक नारियल जरूर लेयेगा और यह नारियल कलस पर स्थापित होगा और मालक्षमी की पूजा में उनको भी अरपित किया जाता है चाहें तो दो लेया या आपके लिए संभब ना हो तो एक नहीं लाए तो यह नारियल को भी लाना होगा और फल वैसे तो आप धन तेरस के दिन भी ला सकते हैं या पिर दिपावली तक किसी भी दिन ला सकते है फल में कम सकम पांस तरका फल हो उसमें पानी वाला जो सिंगारा होता है वो जरूर लीजेगा अब इस दिन जैसे कि बहुत साई लोग धनतेरस के दिन वाहन खरीदते हैं अपना घर करेश्टी कराते हैं जॉलरी खरीदते हैं सोने चांदी के बरतन खरीदते हैं तो यह जरूर ख़ई दिएगा यह खिलोना पूरे साल जीवन में ख़ूशियों और आनंदों को भरता है आप को चिनी के खिलोने मार्केट में जहां पर आप खील बता से ख़ई दें गे वहाँ पर मिल जाएगा क्योंकि मा लक्षमी की पुजा में खील और बता से और चिनी के खिलोने ये तीनों का बहुत महत्व है इससे घर भरा जाता है और घर भरने का मत्तव होता है पूरा साल आप धन धाने से बरपूर रहेंगे आपके घर में खुशियां भरी रहेगी चांदी का सिक्का वैसे तो हर कोई ह तो आप ऐसे में पुराना सिक्का भी दोकर उसको फ्रेस करके यूज कर सकते हैं कोई दिकत नहीं है लेकिन यूज जरूर करना है अर्पिज जरूर करना है तो बरतन आप जो कि धनमंतरी जी जो है वह वह कलस लेकर प्रकट हुए थे समुद्र मंथन से तो जो बरतन आप ख़ लें पर इसमें की कुछ जैसे की खील बता से आपने खरीदा जावल खरीदा तो इसी बरतन में भर कर लाईए खाली बरतन मत लाईएगा खाली बरतन लाना अच्छा नहीं होता धन तेरस के दिन जारू खर ले आते हैं तो मालक्ष्मी चली आती है और नई जारू का परियो लाए और फिकना है नमक जो नमक अब धन तेरस की दिन खरीद कर लाईएगा इसी नमक से खाना बनेगा पांच दिन तक धन तेरस से लेकर भईया दूस तक घर में आपके कीचन में पुराना नमक है उसको भी यूज कीजिएगा पांच दिन के बाद से जो संख है अगर तो लाल गुंजा लाकर जब धन की पोटली बनाएंगे तो उसमें डाल कर इसको पोटली बनाईएगा अगर आप स्रीयंत्र की अस्थापना करना चाहते हैं तो इस फटिक का भी ले कर आ सकते हैं लेकिन बहतर होगा कि आप जो बना हुआ स्रीयंत्र होता है उसको न लेकर कोड़ी देखिए कोड़ी जो है समुद्र जीब का एक खोल है और धन प्राप्ति के लिए धन के रूप में इसका प्रयोग चुकी प्राचीन समय से ही हो रहा है और धन तेरस पर कम से कम पांच कोड़ी जरूर खरिद कर लाईएगा और दिवाली के दिन इन कोड़ियों से विसेश पूजा कीजेगा अगर आप ओविवाइत हैं तो विवा होगा कर्जों से परेसान है तो कर्ज से मुक्ति मिलेगी और साथ ही जो गोमती चक्र है एक विसेश प्रकार का पत्थर है जिसमें एक तरफ चक्र की आकृती बनी होती है और यह कई रंगों में होता है सफ 23 अगर आप 5 वोमती चक्र खड़ित लेते हैं और दी पावली के दिन गोमती चक्र मालक्षमी को और सिंदूर में रख लेते हैं तो दहन बढ़ता चला जाता है इसको धन के अस्थान पर रखा जाता है लाल और पीला कपड़ा जरूर लीजेगा एक तो लाल कपड़ा ौर और पीला कपड़ा गनेज जी के लिए आप चाहे तो सफेद कपड़ा भी ले सकते हैं और एक आसल ने लीजिएगा जिस पर आप मूर्ति को स्थापित करेंगे अगर आपके घर में नया कपड़ा है तो लेनी के आपसकता नहीं है इलाइची और लॉंग इसके बिना तो पू पूजियों को बढ़ाएगा धनिया धनिया के बिना तो पूजा अधूरा है धनिया का सीधा संबंद मालक्षमी से है तो जब आप धनिया खरिद कर लाएं तो धनिये के बहुत सारे चमतकारी परियोग होंगे ये भी हम आपको आगे चलकर बताएंगे आपके घर में अगर और ये धन्तेरस से ही सुरू हो जाएगा जलाना तो घी आप ले आएए घर में अगर हैं पहले से तो लाने के आवा सकता नहीं है कमल का पुस्प जो कि मालक्षमी को सबसे जादा पसंद है तो कमल का पुस्प जो है वो आपके जीवन में खुसियों को बढ़ाता है और इस गुलाब का पुस्प दिपावली की पुजा में आवस्थे होता है तो धन्तेरस से दिपावली तक कभी भी ले आईएगा और गुलाब का इत्र भी खील बता से तो आपको खरिदना बहुत जरूरी है और साथ ही साथ धनियां खरिदने की परमपरा है क्योंकि पुजा में व्रholes जब आप मान लक्ष्मी को और पित करते हैं तो लक्ष्मी इस थिर हो जाती है और ये है कमल गटचे का बीज है जीवन में खुसियां बढ़ाएगा यह कमल का बीज है और इसी से मखाना भी बंता है इसको आपको लाना है लक्ष्मी पूजा में भी आपको उसका प्र आपको पढ़ेगी पूजा में अगर आप चांदी का स्वास्तिक अस्थापना करना चाहते हैं तो धन तेरस के दिन लाकर दिपावली के दिन अस्थापित कर ले जीवन में धन बढ़ता जाएगा कभी किसी चीज की कमी नहीं होगी और आउला मालक्षमी की पूजा में आपक क्योंकि स्रीहरी को भी पसंद है और आउला आपके जीवन के खुसियों को बढ़ाने की चावी है तो आउला ले आईएगा अगर संबब हो तो नहीं तो बाद मिला सकते हैं और धान जरूर लाईएगा क्योंकि धान के परियोग से जीवन में खुसियां वापस आ जाती है तो इन चोटे-चोटे चीजों को लाकर आप बहुत सारे जीवन की मुश्किलों से बच सकते हैं और कोई भी एक चीज आप इसमें से ले आते हैं तो आपके जीवन में धन धाने बढ़ता जाएगा तो धन तेरस पर आप जितनी भी चीजें खरीदेंगे उसके लिए बिसे अब ही क्या की जाते हैं कैसे करें हम इसके बारे में विस्तार से बाते करेंगे अभी हम आप से बिदा लेते हैं जानकर अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्काइब कीजिएगा और अगर आपके घर में कोई बिमार है तो धनतेरस की दिन दबाई का दान जरूर अबलियं हो principe कookie आपके की अखंघ कॉर पले कि लाते हैं डते हैं करें तेमी तो हैं कि ठानकर वो फसके इसके बामे पीदाब के में ले 캇ब के घूर आते हैं मीह जाते हैं कि फिद्टीदी कि जाते हैं को फिते को आपके जैंन हैं पानकर अंसे लेते हैं में काह सब्सकूः